हेलो दोस्तों, SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है और मैं हूं मोहन सुथार। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जब हम टैली बिजी या किसी अदर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में TCS टैक्स वाले सेल्स वाउचर या परचेज वाउचर की जब हम एंट्री करेंगे तो हमें TCS टैक्स का एक लेज़र भी क्रिएट करना पड़ेगा। तो उस TCS टैक्स के लेज़र का ग्रुप का सिलेक्शन हम किसके अंडर में करेंगे, यानी कि उस TCS टैक्स को कौन से ग्रुप के अंडर में उसको रखेंगे, और क्या सेल इनवॉइस के लिए या परचेज इनवॉइस के लिए दोनों के लिए अलग-अलग TCS के लेज़र हमें क्रिएट करने पड़ेंगे या दोनों का कॉमन ही रहेगा। तो दोस्तों ये सब कुछ आज हम इस वीडियो में प्रैक्टिकली रूप से सीखने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना ताकि आपको सब कुछ ये क्लियर हो जाए। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक कर लें, क्योंकि इस चैनल पर हम टैली, बिजी, मार्ग, अकाउंटिंग और टैक्सेशन से रिलेटेड नई नई अपडेशन जो जानकारियाँ होती हैं हम देते रहते हैं। तो दोस्तों आप हमारा फेसबुक पेज भी लाइक और फॉलो करें और आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों 1 अक्टूबर 2020 के बाद बहुत सारे ऐसे सप्लायर्स होंगे आपके जिन्होंने अपने इनवॉइस पे आपसे TCS कलेक्ट किया होगा, या आपके ऐसे बहुत सारे बायर्स होंगे जिनसे आपने सेल्स इनवॉइस पे TCS कलेक्ट किया होगा। और दोनों कंडीशन भी आप पे लागू हो सकती है, आप अपने बायर से कलेक्ट भी करते हैं और आपका जो सप्लायर है वो आपसे भी TCS टैक्स है जो अपने सेल्स इनवॉइस पे कलेक्ट करता है। तो दोनों की कंडीशन में TCS के ग्रुप का सिलेक्शन हम क्या करने वाले हैं और दोनों का लेजर्स का जो नेम है वो किस टाइप का रहने वाला है। तो दोस्तों हम पूरा प्रैक्टिकली रूप से इस बात को हम समझेंगे भी अगर आपके ऊपर TCS टैक्स कलेक्ट करने की लायबिलिटीज नहीं बनती है, यानी कि आप अपने बायर से TCS कलेक्ट नहीं करते क्योंकि आप दोनों कंडीशन से बाहर हो। पहली कंडीशन 1 अप्रैल 2019 से लेके 31 मार्च 2020 तक आपकी जो टर्नओवर है, टोटल टर्नओवर जिसमें सर्विस भी इंक्लूड रहेगी, वो 10 करोड़ से कम है, तो आप इस टैक्स से बाहर हो जाओगे। लेकिन आप किसी सप्लायर से अभी तक आपने 60, 70, 80 लाख यानी कि 50 लाख से ज़्यादा की टर्नओवर आप उसके साथ कर चुके हो, उतनी आप उनको पेमेंट रिसिप्ट आप कर चुके हो, तो वो सप्लायर्स आपसे TCS कलेक्ट करेगा। तो दोस्तों अगर आपकी लायबिलिटीज नहीं बनती है TCS टैक्स कलेक्ट करने की, तो आपको टैली सॉफ्टवेयर में या बिजी सॉफ्टवेयर में या जो भी आप अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो तो उस सॉफ्टवेयर में आपको जीएसटी टैक्स के अलावा और किसी भी टाइप के टैक्स को इनेबल करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको केवल परचेज इनवॉइस पे TCS लग के आता है तो।
जैसा कि आप ये इनवॉइस देख रहे हो, एक स्मार्ट ट्रेडिंग कंपनी ने एक बिल इशू किया है सत्यम इंटरप्राइजेज को और इस पर TCS टैक्स है वो भी कलेक्ट किया हुआ है। तो सत्यम इंटरप्राइजेज बायर है, स्मार्ट ट्रेडिंग कंपनी एक सेलर है, यानी कि ये सप्लायर है और ये इसका कस्टमर है। तो अब सत्यम इंटरप्राइजेज को ये देखना है भी क्या सत्यम इंटरप्राइजेज की भी लायबिलिटीज बनती है भी वो भी अपने बायर से TCS कलेक्ट करे। अगर नहीं करता है तो उसे किसी भी टाइप का SGST, CGST यानी कि GST के अलावा कोई भी टैक्स इनेबल नहीं करना। तो दोस्तों इस वाउचर्स की मैंने एंट्री कर रखी है, आपको मैं दिखा देता हूँ मैं, और आपको मैं टैक्स भी दिखा देता हूँ मैंने कौन कौन से टैक्स को इनेबल किया हुआ है। जब किसी भी टाइप का टैक्स को इनेबल करना हो तो हम कीबोर्ड से प्रेस करते हैं F11 और F11 के बाद में स्टेशनरी एंड टैक्सेशन को इस पर हम इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर मैंने केवल GST को ही इनेबल कर रखा है और यहाँ पर जो TCS टैक्स है जो वो यहाँ पे नो है, यानी कि इसको मैंने इनेबल नहीं किया। तो इसको मैं कंट्रोल ए के साथ एक्सेप्ट करूँगा और मैं डिस्प्ले और डे बुक पे आने के बाद ये मैंने परचेज वाउचर, जो कि यही परचेज वाउचर है, इसकी एंट्री मैंने कर रखी है। तो यहाँ पे सिर्फ जो नई चीज़ जो आई है वो ओनली TCS टैक्स ही आया है। और जब मैंने TCS टैक्स को जब लेज़र क्रिएट किया था तो इस TCS टैक्स का लेज़र मैंने अंडर में रखा है इसे करंट एसेट, क्योंकि TCS टैक्स एक तरीके का इनकम टैक्स का पार्ट है जो कि हमारी एसेट बनती है, ये हमारे बैलेंस शीट का पार्ट है। और अगर हमारी लायबिलिटीज बनेगी तो हम TCS टैक्स को अंडर ड्यूटीज एंड टैक्सेस रखेंगे, वो भी हम एंट्री इसकी करके देखेंगे। तो इसका लेजर मैंने क्रिएट किया हुआ है TCS tax on purchase, ये मैंने आगे इसकी हिंट भी दे दी है 2020-21 की, और अंडर में इसे मैंने करंट एसेट रखते हुए इसको सेव कर दिया और इस टैक्स की जो कैलकुलेशन है वो टैली ने अपने आप ही कर ली। तो दोस्तों ये वाउचर मैंने किस तरीके से एंट्री करी है इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पर अपलोड किया हुआ है, तो उस वीडियो का अभी तक आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को ज़रूर देखें और उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है और ऊपर आपको आई बटन पर भी मिल जाएगा। तो इस वाउचर को मैं इंटरसेप्ट करते इसको सेव कर दिया। तो हम जाएंगे बैलेंस शीट पर। तो बैलेंस शीट पर जाने के बाद हम देखेंगे तो ये जो TCS का एंट्री है ये हमारी एसेट साइड में यहाँ पर आ चुका है, जो कि हमें इनकम टैक्स की रिटर्न भरते वक्त इसका रिफंड हमें मिल जाएगा। और अब हम बात करते हैं अगर हमारी लायबिलिटीज बनती है, यानी कि एक सेलर की लायबिलिटीज बनती है, तो वो TCS के लेजर कौन कौन से बनाएगा और TCS टैक्स का जो लेजर क्रिएट करेगा वो उसका अंडर ग्रुप क्या रखने वाले हैं।
तो दोस्तों मैं एक सेल की एंट्री करता हूँ और सेल की एंट्री करने से पहले हमें TCS tax को इनेबल करना पड़ेगा अगर हमारी लायबिलिटीज बनती है तो। तो TCS tax को इनेबल करने के लिए F11 और ट्रेजरी एंड टैक्सेशन पे और यहाँ पे इनेबल TCS यानी कि टैक्स कलेक्टेड एट शोर को हम सोर्स को हम इनेबल करेंगे और TCS detail को भी हम यस करेंगे। और उसके बाद ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे फिलअप करनी पड़ेगी, टेन नंबर वगैरह ये सब कुछ। तो इसे एक बार मैं स्किप कर रहा हूँ मैं, और मैं इंडिविजुअल और HUF में इसको रख रहा हूँ और इंटर प्रेस करते हुए इसे मैं सेव कर रहा हूँ। और उसके बाद मैं एक सेल्स वाउचर की एंट्री करूँगा। तो ये मेरा फर्स्ट इनवॉइस है तो सप्लाई इनवॉइस नंबर एक रहेगा। और उसके बाद अब एक मेरा कस्टमर है जे ट्रेडर्स। अब जे ट्रेडर्स को जब मैंने कस्टमर को लेज़र इसका क्रिएट किया था तो ये अंडर में सैंडरी डेप्टर रहेगा। और अब सैंडरी डेप्टर में रखते हुए इसे TCS tax applicable इसको भी यस करना पड़ेगा। यानी कि आपने, आप जिस कस्टमर से या जिस बायर से आप TCS कलेक्ट करोगे उस पार्टी के लेज़र में ये ट्रेजरी इंफॉर्मेशन में TCS एप्लीकेबल को यस करना पड़ेगा और जिसे आप TCS कलेक्ट नहीं करना उसे आप नो रख सकते हो। और उसके बाद में यहाँ पे कलेक्टिव टाइप यानी कि किस टाइप की पार्टी है, कोई कंपनी है या इंडिविजुअल है तो किस टाइप की है वो हमें देखना पड़ेगा। तो मैं इसे एक बार इंडिविजुअली और रेजिडेंस में रखने वाला हूँ और इंटरप्रेस करते हुए इसे मैं सेव करूँगा। तो इसका पेन नंबर यहाँ पे देना कंपलसरी है। अगर हम पेन नंबर इसका टाइप करेंगे तो ये रूल के अनुसार 0.075% के हिसाब से इसका TCS कलेक्ट होगा, अदरवाइज ये 1% पे जाएगा। और इंटरप्रेस करते हुए इसे मैं एक्सेप्ट करूँगा। और उसके बाद मैंने एक मोबाइल प्रोडक्ट है जो परचेज़ किया हुआ है, इसी को मैं वापस सेल करूँगा और अमाउंट इसकी यहाँ पे मैं बीस हज़ार रुपये रखूँगा, पच्चीस हज़ार रुपये मैं रखता हूँ। और यहाँ पर अब मुझे एक सेल का लेज़र क्रिएट करना पड़ेगा। मोबाइल सेल्स जीएसटी 18% और अंडर में इसे मैं सेल्स काउंट रखूँगा और इसमें जीएसटी तो एप्लीकेबल रहेगी रहेगी और इसमें टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रखूँगा और TCS एप्लीकेबल इसे अब एप्लीकेबल रखना पड़ेगा। और एप्लीकेबल रखने के लिए TCS nature of goods इसका भी हमें एक नेचर ऑफ गुड्स क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं यहाँ पे एल्ट सी से शॉर्टकट यहीं क्रिएट करूँगा और इसका नाम मैं दूंगा TCS tax on sale any goods. तो आप ये पहले भी क्रिएट करके रख सकते हो। तो इसका जो सेक्शन है वो 206 सी और सबसेक्शन 1H।
और इसके जो रेट है वो मैं यहाँ पे देने वाला हूँ zero point zero seven five. Rate if PAN not available इसके हम एक परसेंट रखेंगे और इसकी जो अभी लिमिट है यहाँ पे कुछ भी हम नहीं देने वाले। और इंटर प्रेस करते हुए मैं सेव करूँगा और उसके बाद में सी जी एस टी टैक्स और एक एस जी एस टी टैक्स। लेकिन इससे पहले हमें जो स्टॉक आइटम हमने क्रिएट करी है, स्टॉक आइटम पे भी हमें टी सी एस को इनेबल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे टी सी एस टैक्स को इनेबल और यहाँ पे इसका जो TCS sales on any goods पे जो क्रिएट किया हुआ है उसको हम सेलेक्ट करेंगे और इंटर प्रेस करते हुए इसको भी हम सेव करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर जो कस्टमर से जो टीसीएस टैक्स कलेक्ट करना है उसका लेजर हमें क्रिएट करना पड़ेगा, टीसीएस टैक्स कलेक्टेड, ताकि हमें पता रहे भी हमारा परचेज इनवॉइस पे कौन सा है और हमने हमारे कस्टमर से कौन सा टीसीएस टैक्स है जो चार्ज किया है। आप इसे टीसीएस टैक्स भी रख सकते हो ओनली, आप अपनी सुविधा के अनुसार। और अब इसे हम अंडर में रखेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस, क्योंकि अब ये हमारी लायबिलिटीज बन चुकी है। और यहाँ पर ड्यूटी टाइप में हम इसको रखेंगे टीसीएस और टीसीएस में TCS tax on sales any goods को हम सेलेक्ट करेंगे। तो ऑटोमेटिक यहाँ पे टैक्स की अमाउंट है जो ऑटोमेटिक आ जाएगी और इसे आप देख सकते हो ये अमाउंट है जो ऑटोमेटिक आ चुकी है सोलह रुपये की। और इंटर प्रेस करते हुए इस वाउचर को मैं भी सेव करूँगा। और अब हम इस टैक्स का जो इफेक्ट आया वो बैलेंस शीट पर आएगा। हम बैलेंस शीट पर हम इंटर प्रेस करेंगे और एल्ट एफ वन के साथ इसकी डिटेल ओपन करेंगे। और ये जो टी सी एस टैक्स है ये तुम्हारे परचेज इनवॉइस पे लग गया था और जो हमने हमारे कस्टमर से जो चार्ज किया है वो ड्यूटीज एंड टैक्सेस में आएगा यहाँ पे टी सी एस टैक्स के रूप में। जैसे सी जी एस टी और S G S T tax है, ये हमारा एक सेल पे टैक्स है, तो ये हर मंथ की जो रिटर्न होती है उसमें एडजस्टमेंट होता रहता है, इनपुट आउटपुट का जो डिफरेंस है। और ये टी सी एस टैक्स है जो, ये भी हमें हर मंथ के एंड में जो नेक्स्ट मंथ आएगा उसके अंडर सेवन डेज के अंदर इसे डिपॉजिट करवाना होता है। और ये जो टी सी एस कलेक्ट जो हमें परचेज इनवॉइस पे लग के आया है, इसका रिफंड हमें जब इनकम टैक्स की रिटर्न फाइल होएगी तो उसमें रिफंड हमें मिल जाएगा। जैसा कि टी डी एस वगैरह या एडवांस टैक्स हम डिपॉजिट करवाते हैं उसका हमें I T C मिलता है, उसी तरीके से इसका भी मिल जाएगा। और जो हमारी लायबिलिटीज़ है वो हमें टाइम टू टाइम गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवानी पड़ेगी। तो दोस्तों अगर हम बात करें भी कब हमारी लायबिलिटीज़ बनेगी और कब हमारी एसेट बनेगी, तो यानी कि हमारी तरफ से जो भी गवर्नमेंट का टैक्स जो हमने हमारे बायर से हमारे कस्टमर से जो कलेक्ट किया है उसे हम गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाने वाले हैं, तो वो हमारी लायबिलिटीज़ रहती है। अगर किसी सप्लायर्स ने, यानी कि जिससे हम गुड्स परचेज करते हैं, उस सप्लायर्स ने हमारे से टैक्स कलेक्ट किया है तो वो जो टैक्स हम गवर्नमेंट से मांग रहे हैं वो हमारी एक तरीके की एसेट बन जाती है।
तो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप इसे लाइक शेयर भी ज़रूर कर देना और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर ज़रूर क्लिक कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।